कि जो तुम दूसरे के वीडियो देखने में समय लगाती है, तुम खुद का कंटेंट क्रिएट करो। दोस्तों आप सभी लोगों को वेरी गुड मॉर्निंग हमारे तरफ से। और जैसा कि आप लोग बोल रहे थे कि प्रियंका नयन को आपकी मैडम है जो, उससे थोड़ी सी ब्लॉग बनवाइए और और उसको भी कुछ ट्रेनिंग दिया कीजिए ताकि वो आपके ब्लॉग्स के अंदर में कुछ अच्छी कर पाए वो। तो बिल्कुल मैं सोचा आज कि प्रियंका नयन जी को ही आज कुछ शूटिंग किया जाए और कुछ इनको जानकारी दिया जाए। तो काफ़ी तो मैं ही ब्लॉग बना पाता हूँ और ये साथ में रहती है। तो मेरी कोशिश है कि इनको मैं ट्रेनिंग दूँ और ये भी आपके बीच कुछ अपने अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों के बीच अच्छी शब्द, अच्छी बातें कुछ आप लोगों के बीच हमेशा शेयर करते रहे। तो चलिए आज का मतलब कि यही ब्लॉग को शुरू करती है। तो देखिए कैसे अपनी फर्स्ट टाइम कैसे इंट्रोड्यूस कर पाती है। तो थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को बताओ बोल करके।
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. मैं आप सभी को welcome करती हूँ।
चलिए,
मैं प्रियंका नयन।
तो जैसे कि आप ये बोल चुकी है, hello guys welcome back to my YouTube channel Kamal Nayan blogs में आप सभी लोगों को welcome करती हूँ।
तो
ये बोल चुकी। तो ये बोली थी, इसका देखो अर्थ दोस्तों क्या होता है। हेलो गाइज तो नमस्कार दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों को हमारे YouTube channel Kamal Nayan vlogs में फिर से स्वागत है। इसका अर्थ ये हुआ, हिंदी इसका ये हुआ, आप हमेशा हमारे वीडियो को देखते हैं, चाहे तो इंडिया के हर एक कोने से लगभग लगभग कहीं न कहीं आप लोग वीडियो को देखते हैं और आप लोग प्यार सपोर्ट सभी लोग करते हैं। तो मेरी कोशिश रहती है कि ये जो चैनल है, इस चैनल पे आप सभी लोगों का प्यार आशीर्वाद बना रहे। तो इसी के लिए माध्यम से मैं सोचा कि आज प्रियंका नयन ही बोल पाएगी, क्योंकि उस इससे ज़्यादा तो मैं ही बोल दिया भाई, ठीक है, ये तो बोल ही नहीं पा रही। तो देखिए कुछ मैं आपको बताता हूँ, कुछ एक जानकारी मैं दे रहा हूँ जितने भी हमारे फैमिली लोग वीडियो को देखते हैं, ठीक है, सिस्टर हो गए, भाभी लोग हो गए, ठीक है, उनसे मैं कुछ बातें मैं कर रहा हूँ। कहीं न कहीं आप लोग भी घर के अंदर में कुछ न कुछ करते हैं, डेली लाइफ का कुछ बातें को शेयर करते हैं। जैसे हम डेली कुछ न कुछ हम और दोनों मिल करके जो भी घर के अंदर में करते हैं उसका मैं अपने डेली लाइफ का ब्लॉग में आप लोगों को दे पाता हूँ और ये भी कभी-कभी देती है।
तो यहाँ पे सोचने वाली बात यह है दोस्तों, जैसे कुछ लोग बोलते हैं कि ब्लॉग ये वीडियो वीडियो क्यों लोग बनाते हैं, तो वीडियो देखिए सिर्फ पैसा कमाने का मकसद से लोग नहीं बनाते यूट्यूब पर, उसका नाम, इज्जत, ये क्वेश्चंस मैं इनसे पूछता हूँ, ये इनका क्या राय है, और ताकि औरत लोगों का मतलब कि कुछ जवाब है सो मिल सके। तो मैं तुमसे पूछता हूँ कि आज के औरत जो लोग हैं, मतलब सिर्फ सोशल मीडिया पे फेसबुक, व्हाट्सअप, Instagram, टेलीग्राम ऐसे प्लेटफॉर्म को सिर्फ वो यूज करती है, उसको क्या बोलोगी तुम कि मतलब वो भी आज के वक्त में सोशल मीडिया को यूज करके कुछ अर्निंग और कुछ अपना नाम पहचान, जो किसी औरत को हस्बैंड के ही माध्यम से उसको जानता है, ठीक है, और हस्बैंड को तो नाम होता ही है, लेकिन औरत को आज के वक्त में सिर्फ अपने गांव में, अपने मोहल्ले में तक भी उसका नाम नहीं होता, सिर्फ उसका घर में नाम होता है। तो वैसे औरत को तुम क्या बोलना चाहती हो, थोड़ी सी कुछ बोलो, कुछ बोलेगी? हैं? नहीं हैं? तो नहीं बोल पा रही, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। देखिए आज के वक्त में जो भी औरत है, शिक्षित तो है, जो भी पढ़े लिखे भी औरत हैं, पढ़े लिखे जो भी पढ़े लिखे हैं भी, तो उसको बोलने के नहीं आता है। तो सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों कि देखिए बोलने तो इनको भी आता है, लेकिन कैमरे के सामने कुछ शब्द है जो नहीं बोल पाती है। तो मेरी कोशिश रहता है कि मैं वैसे औरत को, सभी लोगों को मैं अपने चैनल के माध्यम से कुछ न कुछ आप लोगों को मैं बताते रहता हूँ। तो इस चैनल पे जितने भी हमारे दर्शक लोग हैं, जितने भी हमारे व्यूवर्स लोग हैं, जितने भी हमारे वीडियो को देखते हैं, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखें ताकि हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और हमारे वीडियो के माध्यम से कुछ आपको जानकारी है सो मिल सके। तो आज के देखिए, एक मैंने मार्केट में काम किया है तो मैंने सीखा है कि आज के वक्त में पढ़ने से ज़्यादा आपको मार्केट में घूमने, टहलने, उठने बैठने से एक्सपीरियंस आता है। और आज के औरतें देखते हैं कि ये चीज़ें करने में ज़्यादा माहिर होती, वो ऐसी शब्द को जहाँ जहाँ वो बैठती है उसका खिस्सा, उसका खिस्सा, उसका खिस्सा वो ज़्यादा करता है, और वो खिस्सा को ले करके किसी एक व्यक्ति के पास देती, ताकि उससे क्या होता है कि हमारे फैमिली में, हमारे सभी लोगों में इन्वॉल्वमेंट बनता है और उससे एक मतलब कि झगड़ा टाइप का भी बन पाता है। तो वैसे औरत को मैं बोलना चाहूँगा कि आप उस लोगों से दूरी बनाएं जो शिक्षित औरत है, जो पढ़े लिखे हैं, जो उस श्रेणी में आते हैं। और जो व्यक्ति शिक्षित नहीं है उसको भी मैं बोलना चाहूँगा कि आप कुछ ऐसे संगति को एब्जॉर्ब कर पाएँ, ऐसे संगति को आप माहौल में रहें ताकि आपसे कुछ लोग सीखें और आपसे कुछ जानकारी ले सकें। यदि आप लोग को जानकारी नहीं मिलता है तो हमारे चैनल के माध्यम से आपको मिलेगा। और मैं सबसे बड़ी बात, आज मैं जब सुबह मैंने उठा तो मेरा माइंड में एक बार एक दिमाग में क्वेश्चंस आया। क्वेश्चंस क्या आया वो मैं बताता हूँ आपको कि औरत दिन भर खाना बनाती है, सुबह सुबह खाना बनाती है, फिर दोपहर में उसको टाइम मिलता है, फिर थोड़े बहुत सोती है, उसके बाद फिर से खाना बनाती है। तो बीच का जो टाइमिंग आप लोगों को बचता है, बीच का जो आप लोगों को टाइमिंग बचता है, उस टाइमिंग में कुछ आप कुछ ऐसी बुक्स पढ़ें, कुछ ऐसे मतलब कि कुछ सोचने का तरीका बनाएं। यदि आपको बुक्स नहीं पढ़ने आता तो आज के वक्त में सोशल मीडिया पे कुछ ऐसी मतलब कि वीडियो पड़ा है, उस पर आप बोलिएगा कि हम आज के वक्त में औरत लोग कैसे जीवन में आगे बढ़ें। ऐसे यूट्यूब पर बोलेंगे तो आपको बहुत सारे वीडियो आ जाएगा, उस वीडियो को देख करके भी आप आगे बढ़ सकते हैं। जैसे कि हम इनको हमेशा बोलते हैं कि जो तुम दूसरे के वीडियो देखने में समय लगाती है, तुम खुद का कंटेंट क्रिएट करो, तुम खुद का कुछ वीडियो बनाओ, चाहे Instagram पर बनाओ, चाहे टिक्की पे बनाओ, कहीं पे बनाओ, लेकिन खुद का कंटेंट तुम्हारा होना चाहिए। क्योंकि लोग आज यही नहीं समझ पाता है कि कुछ कंटेंट क्या होता है और वीडियो क्या होता है। कंटेंट का मतलब होता है कंटेंट को क्रिएट करना। जैसे कि आप लोग मेरा आज का, जैसे कि आप लोग आ, मैं एक वीडियो पब्लिक किया हूँ, उसके अंदर में हम लोगों ने प्रैंक वीडियो किया है, तो उसको बोलते हैं कंटेंट। कंटेंट को क्रिएट किया गया उसके, क्योंकि इसको हम एक गेट के अंदर में बंद कर दिए थे घर में, और मैंने बोला था कि तुमको चौबीस घंटा के लिए बंद इसी में रहना है, तो वो हो गया कंटेंट मैंने क्रिएट किया था अपने से, उसको बोलते हैं कंटेंट। यूट्यूब पर यूट्यूब पर वीडियो नहीं, कंटेंट चलता है। कंटेंट जितने अच्छे आप बनाएंगे उतने अच्छे आप आगे बढ़ पाएंगे। तो एक और मैं आपको बता देता हूँ, दूसरा, जब सुबह सुबह जब उठे तो देखिए सबसे बड़ी बात क्या है कि लोग आज के सिटी में सिटी में बात करते हैं, दस बजे दस बजे लोग उठते हैं, सात बजे लोग उठते हैं। कितने फैमिली लोग हैं, पाँच परसेंट दस परसेंट लोग सिटी के अंदर में जो सुबह सुबह उठ करके वॉकिंग पे जाते हैं और अपने शरीर मन को फ्रेश करते हैं। लेकिन और सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों कि जब सुबह सुबह यदि आप उठेंगे तो सबसे बड़ी बात क्या है ना कि यहाँ पे क्या होता है कि जब आप सुबह सुबह उठेंगे ना तो आपके तो समय रहेगा, ठीक है, आपके लिए समय, जैसे मान लेते हैं कि आप पाँच बजे उठे, ठीक है, तो पाँच बजे उठे तो आप आप ब्रश किए, सब बाथरूम गए, सारा चीज़ करते उठते आपको बच गया एक घंटा दो घंटा आपके लिए टाइम बचता है। तो उस टाइम में आप कुछ मन में सोचे और विचार करें कि हमको कुछ लाइफ में करना है। जब करना शब्द आपके माइंड में ऑटोमेटिक आएगा तो आपको लगेगा, क्लिक होगा कि नहीं आज का शेड्यूल हमको सेट होना चाहिए। तो टाइम मैनेजमेंट आपको सेट होना चाहिए। टाइम मैनेजमेंट होनी बहुत ज़रूरी है आज के वक्त में, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पाता है तो आज के वक्त में कोई लोग है सो आगे नहीं बढ़ पाता है। तो सुबह सुबह अपने माइंड को फ्रेश करें। और आज के बाद ठीक है, मैं कोशिशें रहेगी कि प्रियंका नयन ही ज़्यादा वीडियो में दिखी और इसी वीडियो पे ज़्यादा बोल पाए, ताकि हम कुछ और वर्क है सो अपने चैनल पर काम कर सके। इनको मैं आज से यही चीज़ में बोलूँगा, ठीक है। तो क्या कुछ बोलेगी हैं?
हम्म क्या बोल
कुछ बोलेगी? कुछ नहीं तो बस बोलो, वीडियो को तुम एंड करो। आज का ब्लॉग है सो भाई यहीं पे एंड करना, कुछ जानकारी देने के लिए ही हम आपको आए थे आज। बोलो एंड करो वीडियो को।
दोस्तों मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ अपने ब्लॉग को। तो आप जो भी ये बताएं आप लोग ज़रूर समझे, देखिए इसके बारे में बताइए क्या सही है।
चलो तो फाइनली दोस्तों आज का ब्लॉग है सो यहीं पे एंड करते हैं। चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो को फेसबुक पेज पे देखते हैं तो पेज को ज़रूर फॉलो करके, ताकि हमारा सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सही टाइम पे पहुंच सके। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर में। ओके बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।